हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम Declarative Sentence के बारे में स्टडी करेंगे। इसे हिंदी में हम कथात्मक वाक्य कहते हैं। अ डिक्लेरेटिव और assertive sentence states a fact, opinion और आइडिया। कह रहा है डिक्लेरेटिव और असर्टिव सेंटेंस वैसा सेंटेंस होता है जिसमें आप किसी फैक्ट को, कोई ओपिनियन को या फिर आइडिया को बताते हो। मोस्ट सेंटेंसेस आर डिक्लेरेटिव और ज्यादातर यूज होने वाले सेंटेंस हमारा Declarative Sentence होता है। आप इसे डिक्लेरेटिव या असर्टिव दोनों ही सेंटेंस कह सकते हो। Example देखते हैं। He sold the chocolates to the member of the clubs. वह क्लब के सदस्यों को चॉकलेट बेचा। नेक्स्ट देखते हैं। No, I don't like to swim in the beach. मैं बीच में तैरना पसंद नहीं करता हूँ। बीच का हिंदी मीनिंग होता है समुद्र तट, समुद्र का किनारा, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, बीच कहते हैं। अब आप सोचोगे मैम ये तो निगेटिव सेंटेंस है। हाँ दोस्तों, ये हमारा निगेटिव सेंटेंस है, लेकिन निगेटिव सेंटेंस जो है वो भी हमारा क्या है, Declarative Sentence का ही एक पार्ट है, टाइप ऑफ Declarative Sentence है। कोई भी एक ऐसा सेंटेंस जिसमें आप कोई क्वेश्चन नहीं पूछते हो, किसी में आप कोई कमांड ऑर्डर नहीं देते हो, आप सरप्राइज नहीं होते हो, इमोशन एक्सप्रेस नहीं करते हो, तो वो उसके बाद जो भी हमारा रिमेनिंग सेंटेंस बचता है वो भी हमारा क्या हो जाता है, Declarative Sentence हो जाता है। आगे के वीडियो में मैं आपको कुछ example दिखाऊंगी Declarative Sentence का, तो आपको ये और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching this video.